नमस्कार, WIF media registered के चैनल India_Mobile_News के लिए मैं Aman Kaushik एक स्पेशल वीडियो लेकर आया हूं और ये वीडियो हमारे Haryana के मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर जी और हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी को समर्पित है। इस वीडियो में जो मुद्दा उठाया गया है, मेरी हमारे मुख्यमंत्री जी से, हमारे प्रधानमंत्री जी से ये गुजारिश है कि इस मुद्दे पर तत्काल प्रभाव से ध्यान देते हुए इस और आवश्यक कदम तुरंत उठाए जाएं। मैं Aman Kaushik इसमें Bhiwani की अनाज मंडी में हूं और यहां पर एक सज्जन यहां पर मास्क दे रहे हैं, दस रुपए में तीन मास्क। आइए जानते हैं कि यहाँ पर ये मास्क किस प्रकार से बिक रहे हैं, इनकी क्या क्वालिटी है और ये किस अधिकार के साथ यहाँ बेच रहे हैं। जनाब, सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि आपका नाम क्या है और यहाँ पर आप ये जो मास्क बेच रहे हैं ये किस अधिकार से और किस रेट में बेचे जा रहे हैं?
अमन जी, मैं सबसे पहले तो आपका यहाँ आने पर स्वागत करता हूँ और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं एक सामाजिक संस्था जिला उपभोक्ता कल्याण संघ रजिस्टर्ड का अध्यक्ष होता हूँ। मेरी संस्था उपभोक्ता हित में कार्य करती है। मेरे गुरु श्री दीनदयाल जी सोनी ने लगभग 35 साल से उपभोक्ताओं के लिए संघर्ष किया है। जब मार्केट में ये मास्क आया कोरोना वायरस महामारी के चलते, तो ये चौदह रुपये का पीस बेचा जा रहा था बड़े-बड़े इंडस्ट्रिस्ट द्वारा। तो मेरे मन में विचार आया कि इसकी कॉस्ट की जांच की जाए और जब इसकी कॉस्ट की जांच की तो ये पता लगा कि ये तो उपभोक्ताओं के साथ महामारी के इस दौर में गरीबों के साथ बहुत उत्पीड़न हो रहा है। तो मैंने अपने स्तर पर घरेलू कामगारों से ये मास्क तैयार करवाए हैं और मैं इनको फेसबुक व व्हाट्सएप के माध्यम से सभी को सूचित करके दस रुपये में तीन मास्क उपलब्ध करवा रहा हूँ, यानी चौदह रुपये वाला मास्क सवा तीन रुपये में उपलब्ध करवा रहा हूँ।
इसमें केडिया जी, सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि ये जो मास्क है इसकी क्वालिटी कैसी है, क्या ये लोगों का स्वास्थ्य अच्छा करने की बजाय ख़राब तो नहीं कर देगा? इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
अमन जी, ये ना ही तो किसी भी प्रकार की मतलब सरकार की तरफ से आज तक कोई गुणवत्ता या मानदंड निर्धारित किया गया है, किसी भी सार्वजनिक सूचना के माध्यम से सरकार द्वारा ये आज तक नहीं बताया गया है कि एंटी डस्ट मास्क किस क्वालिटी का, किस कपड़े का होना चाहिए। बट ये मास्क है, थ्री लेयर मास्क है और ये नॉन वुवन कपड़े से बनाया गया है, जिसमें कोई छिद्र नहीं होता वायरस घुसने के लिए, और थ्री लेयर मास्क है। ये आज से नहीं, ये करीब एक महीने से तो धड़ल्ले से बिक रहा है और उससे पहले भी कंस्ट्रक्शन वर्क करने वाले मजदूरों के लिए ये मास्क बनाया जाता रहा है। और जीएसटी जो अधिनियम है उसमें एचएसएन कोड है इसका तिरसठ जीरो सात। अब जब मैंने ये मास्क चौदह रुपये का बिक रहा था और दस रुपये में मैंने तीन रख दिए, तो बड़े-बड़े उद्योगपति जो राजनेताओं से तथा अधिकारियों से साठ-गांठ करके करोड़ों रुपया चांदी कूटने में लगे हुए थे, उनमें हड़कंप मच गया और उन लोगों ने प्रशासन से साठ-गांठ करके प्रशासनिक अधिकारियों द्वारा घरेलू कामगारों के घर में छापे मरवाए हैं। कल एक घरेलू कामगार के घर से दो लाख मास्क प्रशासन ने जब्त किए हैं और उसके ऊपर मुकदमा दर्ज किया है, जबकि दो लाख मास्क में केवल मात्र छः क्विंटल वजन होता है और बड़े-बड़े उद्योगपतियों के पास कितने टनों में मास्क पड़ा है और अन्य अनलीगल सामग्री बड़े-बड़े उद्योगपतियों के पास पड़ी है। तो सरकार जो है इस विपत्ति के समय में एक तरफ नरेंद्र मोदी ये कहता है, हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री जी, कि घर से बाहर आप मास्क लगा करके जाएं, मास्क नहीं हो तो आप घर में अपने कॉटन के कपड़े का मास्क सील लें, और वो भी अगर आप नहीं सील पाते हैं तो आप एक कपड़ा मुंह के ऊपर ढक करके रखें। तो फिर इसकी गुणवत्ता का सवाल ही कहाँ पैदा होता है। ये गुणवत्ता के नाम पर जनता को ठगी करने का एक जरिया है। उन लोगों को आनंद फानन में आईएसआई रजिस्टर्ड करके दिया गया है, गुणवत्ता का सर्टिफिकेट दिया गया है, जो लाखों करोड़ों रुपए रिश्वत राजनेताओं तक पहुंचा रहे हैं, अधिकारियों तक पहुंचा रहे हैं। और ये जो अधिकारी हैं, ये, ये छोटे स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज और घरेलू कामगारों के घर छापे इसलिए मार रहे हैं कि इनके महीने बंद हैं, इनकी मंथली बंद है, और छोटा उद्योगपति इस व्यापार को बंद कर दे और बड़ा उद्योगपति इसमें भारी मार्जिन वसूल करके आम जनता को अच्छी तरह से लूट करके खा सके।
देखिए, वैसे केडिया जी ने बिल्कुल कहा है कि पिछले दिनों हमारे प्रधानमंत्री जी ने अपना जो एक गमछा होता है उसको भी मुंह ढकने के लिए उन्होंने इस्तेमाल किया हुआ था और उनका ये कहना था कि यदि आपके पास मास्क नहीं है तो अपनी हिफाजत में आप किसी भी प्रकार का कपड़ा लगा सकते हैं। केडिया जी, बात तो आप सही करें, तो क्या इसके लिए आपने मुख्यमंत्री जी को या हमारे प्रधानमंत्री जी को या इसके जो इससे संबंधित जो डिपार्टमेंट है, क्या वहाँ पर आपने कोई शिकायत दर्ज करवाई है?
मैंने इस संदर्भ में पहले प्रशासन को सूचित कर रखा है और बराबर मेरी पोस्ट फेसबुक पर जा रही है और मेरा खड़ बिनोड़े का काम है इस दुकान के ऊपर पशु चारा का, लेकिन मैं यहाँ बिक्री केंद्र खोल रखा है सिर्फ गरीब जनता को सस्ते रेट के ऊपर नो लॉस नो प्रॉफिट के आधार पर मास्क बेच रहा हूँ। और अति जो गरीब व्यक्ति आता है ज़रूरतमंद, उनको फ्री में भी मास्क मैं देता हूँ। और इसके बावजूद जो प्रशासन रवैया अपना रहा है, उसके लिए मैंने आज मेल द्वारा एक कानूनी नोटिस जिला Bhiwani के डीसी, जिला Bhiwani के जीएमडीआईसी, मुख्य सचिव प्रधानमंत्री कार्यालय, मुख्य सचिव मुख्यमंत्री कार्यालय Haryana को कानूनी नोटिस दिया है कि आप इस प्रकार का सौतेला व्यवहार क्यों कर रहे हैं। अगर इस मास्क की किसी प्रकार की कोई कानूनी बाध्यता थी तो उस प्रोसेस से सबको सार्वजनिक तौर पर अवगत को नहीं करवा जा रहा तथा इस प्रोसेस को आसान क्यों नहीं बनाया जा रहा ताकि सभी लघु उद्योग वाले भी वो सर्टिफिकेट ग्रहण कर सकें। जिसके पास सरकारी सर्टिफिकेट है उसका मास्क सरकारी महकमों में यही मास्क, पीपीई किट में यही मास्क चौदह रुपये पंद्रह रुपये कॉस्ट में सरकार ले रही है और ठेकेदारों से पाँच से सात रुपये कमीशन प्राप्त कर रहे हैं राजनेता देश के। इतना बड़ा भ्रष्ट ये जो है कार्य भारतीय जनता पार्टी, जिसकी छवि हिंदुस्तान में एक ईमानदारी की होती है, नरेंद्र मोदी की छवि एक ईमानदारी की होती है, उनके शासनकाल में इतना बड़ा घोटाला हो रहा है और पीपीई किट में भी बहुत बड़ा घोटाला हो रहा है। जो कपड़ा बिल्कुल वैज्ञानिक दृष्टि से सही है उसको ना फिट करके और चाहेतों की फैक्ट्रियों ने जो थोड़ा बदलाव करके कपड़ा बनाया है सिर्फ उसको प्रामाणिकता दी गई है ताकि वही लोग बड़े बड़े कारपोरेट घराने इस महामारी के बहाने बहुत मोटा पैसा इकट्ठा कर सके और इन राजनेताओं के संरक्षण में जो बहुत बड़े बड़े उद्योगपति हैं वो मोटी चांदी लूट रहे हैं। ये मेरा भारत महान के लिए एक शर्म की बात है, जहां देश का प्रधानमंत्री कहता हो कि मुंह के ऊपर सिर्फ अंगोछा लपेट लो तो भी महामारी से बचने के लिए आप कुछ तो योगदान देश के लिए करेंगे। और ऐसी सूरत में मास्क जो घरेलू से बनवाए जा रहे हैं उनके ऊपर प्रतिबंध लगाया जा रहा है, ये बहुत ही शर्मनाक है। मैं एक बात और पूछना चाहता हूँ, जो घरेलू कामगार हैं और सोशल डिस्टेंसिंग के चलते जिनको घर पर काम दिया जा रहा है, कितना अनुचित कैसे है? घरेलू कामगार है जो किसी भी प्रकार की मदद को अपने स्वाभिमान के चलते लेना पसंद नहीं करता और काम धंधा उनका है नहीं, वो अगर घर पर बैठकर 200, 300, 400, 500 रुपए की मजदूरी करते हैं तो मैं पूछना चाहता हूं सरकार को क्या आपत्ति है?
देखा जाए तो इस समय ऐसे हालात हैं कि हर आदमी अपने घर पर बैठा हुआ है और हर आदमी के सामने एक समस्या पैदा है, वो है उसकी रोजी रोटी की, क्योंकि सभी काम धंधे लगभग लगभग बंद हैं। ऐसे हालातों में यदि किसी परिवार को कुछ दो पैसे का जुगाड़ हो जाता है तो उसका समय भी अच्छा बीतेगा, दिल भी लगा रहेगा और एक वो राष्ट्र सेवा भी अपने स्तर पर कर रहा है। मैं जो ये वीडियो बना रहा हूँ, ये वीडियो सिर्फ हमारे मुख्यमंत्री जी और हमारे देश के प्रधानमंत्री, यानी कि हमारे Haryana के मुख्यमंत्री का जो स्टाफ है, मुख्यमंत्री जी हैं, और जो हमारे देश के प्रधानमंत्री है, पीएमओ ऑफिस है, उन लोगों के पास ये वीडियो भेजा जा रहा है। और विषय जो है वो बड़ा गंभीर है। मेरी उनसे प्रार्थना है कि इस विषय पर हमारे Haryana के मुख्यमंत्री जी और हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी की तरफ से कोई दिशा निर्देश जारी हो। और जो हमारे केडिया जी ने सवाल उठाया है, मुद्दा उठाया है, इस पर त्वरित कार्रवाई की जानी चाहिए। केडिया जी, इसके अलावा यदि आप कोई हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं, मुख्यमंत्री जी हैं, उनके समक्ष बात रखना चाहें तो हम आपके विचारों का स्वागत करते हैं।
मैं अगर मुझे इस बारे में कोई मैसेज प्राप्त होता है और मेरे सुझाव लिए जाते हैं तो मैं जो है नहीं अपने आप को बहुत गौरवान्वित महसूस करूंगा और सरकार का भी आभार प्रकट करूंगा कि वो एक जायज़ बात को सुन रही है। इससे पहले भी मैंने काफ़ी सुझाव प्रधानमंत्री कार्यालय और मुख्यमंत्री कार्यालय को भेजे हैं, पलायन करने वाले मजदूरों के बारे में भी भेजे हैं, जिनके ऊपर सरकार ने अमल भी किया है। और मैं उम्मीद करता हूं कि सरकार या तो फ्री में मास्क तैयार करवा करके सभी गरीबों को दे, आम जनता को फ्री में उपलब्ध करवाए, या फिर संकट की इस घड़ी में ये नहीं देखा जाता कि क्या क्वालिटी है, क्या बात है। मुंह ढकने, बिना मुंह ढके निकलने से अच्छा तो है कि किसी भी प्रकार का कपड़ा, जैसा कि प्रधानमंत्री जी ने कहा है, या मास्क लगा करके निकला जाए। जहां तक स्टॉक की बात है, जितना ज़्यादा स्टॉक इस महामारी से बचने के उपकरणों का होगा, चाहे वो मास्क हो, चाहे ऑपरेशन टेबल हो, या किसी भी प्रकार की ऑक्सीजन किट हो, उतना ही देश के लिए बढ़िया है। क्या पता ये महामारी किस रूप को धारण कर ले। उस समय अगर ये कहा गया कि जमाखोरी हो रही है और लोगों को रोका गया और उत्पादन को रोका गया, तो ये देश की जीडीपी के लिए बहुत बड़ा नुकसान होगा और महामारी से बचने के लिए तत्काल सरकार कुछ भी कदम नहीं उठा पाएगी। खास तौर से मास्क एक ऐसी चीज़ है जिसकी उपलब्धता हर व्यक्ति को हर समय दिन में से तीन-तीन बार यूज एंड थ्रो मास्क होते हैं, ये दिन में से तीन-तीन बार खरीदने पड़ते हैं। और सरकार बड़े उद्योगपतियों का संरक्षण देना छोड़ दे और जो घरेलू कामगार है उनकी तरफ ध्यान दे। सरकार इस बारे में ध्यान दे कि छोटा व्यापारी जो इस लॉकडाउन के चलते बिल्कुल टूट चुका है, वो अगर इस रोजगार में लगता है तो उनको प्रोत्साहन दे, ना कि उनको परेशान करे। सरकार इस बारे में कोई ठोस पॉलिसी जो है लेकर के आए। अधिकारीगण सरकार की किसी पॉलिसी के बिना ही अपने स्तर पर बड़े उद्योगपतियों से मिलकर के जिस प्रकार से परेशान करने में जुटी हुई है, कल Bhiwani में जिस प्रकार से जो है हुआ है, ये बहुत ही शर्मनाक है।
जो लोग इसको बना रहे हैं वो किस अथॉरिटी के साथ बना रहे हैं, इसका कोई समाचार पत्र के द्वारा या सरकार के द्वारा कोई खुले मंच पर इसके बारे में नहीं बताया गया है। तो बड़ी असमंजस की स्थिति है। हमारे देश के प्रधानमंत्री जी, Haryana के मुख्यमंत्री जी इस विषय पर इस वीडियो को देखने के बाद अवश्य ही कोई ना कोई अवश्य ही उचित जो है कार्रवाई वो ज़रूर करेंगे। India_Mobile_News के लिए मैं Aman Kaushik, Bhiwani की अनाज मंडी से। जय हिंद।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।